नमस्कार, shekharvani में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं arun Shekhar। इन दिनों shekharvani पर आप एक श्रृंखला देख रहे हैं बातचीत की, जो है अभिनेता Atul Shrivastava जी से। अतुल जी ने अलग-अलग विधाओं में बहुत काम किया है। उनके अनुभव से आप सीख सकते हैं कि किस प्रकार से एक अभिनेता को अपनी तैयारी करनी चाहिए, साहित्य से कैसे रिश्ता रखने चाहिए, किस प्रकार से साहित्य पढ़ना चाहिए। इस एपिसोड में आप देखेंगे कि किस प्रकार से एक अभिनेता को फिल्म, टेलीविज़न, webseries सबको अलग-अलग तरह से अभिनय के लिए संजोना चाहिए, उसकी तैयारी करनी चाहिए। इसके साथ ही आप उनके आने वाले प्रोजेक्ट्स के बारे में जानेंगे कि कौन सी महत्वपूर्ण फिल्में हैं आपको देखनी चाहिए, जैसे कि द kashmir files. आइए देखते हैं बातचीत। अतुल जी, अ, फिल्मों का यह दौर चला और आपने तरह-तरह के रोल किए और लोगों का मनोरंजन किया, लगातार कर रहे हैं, उसमें नई खोज करते हैं, नए तरह से उसको प्रस्तुत करने का तरीका ढूंढते हैं कि लोगों को मोनोटोनस ना लगे, कुछ नया लगे। ये खोज आपकी रहती है, ये हमें देख के पता चलता है, सारे दर्शकों को पता चलता है।
हम्म।
अब आते हैं कि एक नया विंग, एक नई धारा चली है, उसको कहते हैं webseries. और webseries में बाकी कहूँगा सिनेमा या, या धारावाहिक से अलग किस तरह से है और एक कलाकार के लिए उसमें क्या चुनौतियां हैं?
थोड़ा रूटीन से हट के है।
हम्म।
रूटीन क्या है, हर चैनल के जो सीरियल्स होते हैं उनका बजट कम होता है।
हम्म। हम्म।
कम बजट में अच्छी चीज़ देनी होती है और ऑडियंस को जोड़ना है, है ना, अपनी टीआरपी हाई रखनी है, तो उसके छोटे-छोटे टोटके डालते हैं, हैं, फॉर्मूलाज डालते हैं, है ना, जो उन्हें लगता है कि ये चल रहा है।
हम्म।
तो लगभग पांच सीरियल देखने को मिलेंगे जिसमें एक जैसी चीज़ें ना, आ, सब में एक्सीडेंट हो जाता है।
हाँ, एक में एक्सीडेंट हुआ, सब में होता है धीरे धीरे।
तो ये ऐसा होता है। webseries ने ट्रेंड तोड़ा है। <clears throat> पहली चीज़, जिस सब्जेक्ट को जितना बजट चाहिए वो उतना दिया जा रहा है।
हम्म।
अगर एक करोड़ चाहिए तो एक करोड़ एक एपिसोड को, दो एपिसोड को दिया जा रहा है, तो उससे ऑब्वियस है। और जो सबसे बड़ी चीज़ होती है ना, जो सबसे पहली चीज़ है, उसका नाम है Script, कंटेंट।
हम्म।
उससे पहले आता है कंटेंट कैसा है। और जो कंटेंट है, Script जब लिखी जाती है तो उस कंटेंट की आत्मा ना टूटे।
हम्म।
और जब Script स्क्रीन प्ले और डायलॉग की स्तर पे आ जाता है तब भी उसकी आत्मा बरकरार रहे एंड होने तक। सीरीज़ छः आठ दस एपिसोड का होता है, एक घंटे का हो सकता है पर एपिसोड, तीस मिनट का भी हो सकता है।
हम्म।
ये सबसे अच्छी बात होती है, क्वालिटी पे ध्यान दिया जाता है। तो सी, सी, सीरियल से यूँ अलग होता है, उसकी मेकिंग फिल्म जैसी होती है।
और बड़ा रियलिस्टिक अप्रोच होती है, जिसमें डायरेक्टर की भी अप्रोच, राइटर की भी, एक्टर भी, बहुत ही रियलिस्टिक पैटर्न पे काम करना होता है, जैसे हम बातचीत कर रहे हैं ऐसे।
अप्रोच होती है।
तो ये सारी चीज़ मेरे लिए बहुत ही बड़ी लुभावनी रही और लकीली हमें मौका भी मिल गया, जिसमें मनफोड़गंज की बिन्नी मैं मेन था, एम एक्स का था।
ममफोर्डगंज का।
उसके बाद फादर्स टी वी एफ का, टी वी एफ का बॉर्न बॉर्न फ्री है ना, विक्रांत मैसी में थे, राइस, चार एपिसोड का एक सीरीज़, लेकिन कमाल सब्जेक्ट कमाल।
हम्म। हम्म।
मैं उसमें मेन मेन कर चुका हूँ, कर रहा हूँ। मेरी एक फिल्म जो है रिलीज़ होने वाली है ट्वेंटी सिक्स को, गणतंत्र दिवस वाले दिन, हाँ जनवरी, जिसका नाम है kashmir फाइल।
26 जनवरी।
बहुत अच्छी फिल्म है, वो रिलीज़ है, तो उससे बहुत उम्मीद है। मतलब क्वालिटी वर्क सभी का, मेरा भी
हम्म। एक बहुत ज्वलंत और बहुत लंबे समय से एक ऐसा मुद्दा रहा है जो हम्म।
सच्ची ट्रुथफुली एक एक चीज़ आपको रियल जानने को मिलेगी।
हम्म।
उस पैटर्न पे, बड़ा रियलिस्टिक पैटर्न पे बनी फिल्म है, तो वो <clears throat> मुझे इंतज़ार है, मैं काफ़ी उससे एक्साइटेड हूँ उसकी रिलीज़ होने के लिए कि जल्दी से हो, लोगों के रिएक्शन जानूँ,
उस फिल्म में निश्चित रूप से इतना आपको लगाव है और मुद्दा ऐसा रहा है कि इतने सालों से ज्वलंत मुद्दा है, आज भी है, वो कहीं बुझा नहीं है। तो उसके साथ अभिनय करते समय या Script में या शूटिंग के दौरान कोई ऐसा इंसिडेंट रहा होगा जो आप चाहेंगे कि आप शेयर कर सकते हैं?
क्योंकि सब्जेक्ट ऐसा सीरियस है वो कि उसमें कोई एक ऐसी आ, कोई ह्यूमरस बात कोई जुड़ी जुड़ी नहीं है, लेकिन हाँ बातें बहुत ऐसी होती हैं कि डायरेक्टर्स और एक्टर्स के बीच की होती हैं, जो कभी-कभी ना कि जो वे ऑफ परफॉर्मेंस है वो कहीं कहीं डायरेक्टर से मैच नहीं करती है, कि वो कुछ और सोचे होता है फिर, लेकिन वही चीज़ है, दोनों लोग ऐसे होने चाहिए कि तुरंत एक दूसरे को समझें और जो कंटेंट है और जो उसकी आत्मा है Script की और जो रियल चीज़ है तो उसको भी रिसर्च है, आप देख लें किसी का कुछ है, मैंने भी देखा, दिखाया भी गया।
नहीं। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म, कनेक्ट हो जाए।
तो थोड़ा हमारे विचार थोड़े से अलग होने के बाद भी, बाद में जब परफॉर्मेंस मेरी देखते थे तो कहते नहीं आप सही जा रहे हैं।
हाँ, हाँ। और आपने शूट ज़्यादातर कहाँ पर किया है?
वही देहरादून मसूरी,
देहरादून मसूरी में किया, kashmir में नहीं जाना हुआ?
हाँ थोड़े सीन kashmir में हुए थे।
अच्छा, तो निश्चित रूप से मुझे लगता है कि जो kashmirFiles आएगी तो एक नया आयाम आपको जानने को मिलेगा उस जगह का, यानी कि kashmir के जो इंसिडेंट्स रहे हैं, वो घटनाएं दुर्घटनाएं जो रही हैं, उनके बारे में आप नए तरीके से देखेंगे तो ज़र
और उससे पहले दो फिल्म और आ जाएंगी, एक जिसमें कॉमेडी श्रेयस तलपड़े का बाप बनाऊँ मैं,
अच्छा।
मन्नू और मुन्नी की शादी, और एक और है जिसने लुका छुपी डायरेक्ट करी थी, लक्ष्मण उतेकर की फ़िल्म है Ittu si baat.
हम्म। ओके।
Ittu si baat है, वो भी बहुत बढ़िया मेरा किरदार है।
बढ़िया।
क्या होता है कि बाप है, लेकिन करेक्टरिस्टिक्स अलग है थोड़ी, है ना?
हम्म। हम्म।
तो वो वैसा ढूंढता हूँ मैं, है ना?
करेक्ट।
थोड़ा मज़ेदार हो कुछ करने को, कि कोई दिक्कत दिक्कत नहीं, वो बाप है, लेकिन बाप के साथ में भी थोड़े ये फन है, ये है, वो है, बहुत बहुत सारी <clears throat> अलंकारित हो, शेड्स हो, तो करने में मज़ा आता है।
हाँ, प्रॉपर कैरेक्टर हो, उसके शेड्स हो। अभी आपको इसीलिए लेते हैं कि भाई अतुल जी कुछ नया करेंगे, वो रूटीन जैसा कुछ नहीं करेंगे, इनको लो, क्योंकि निश्चित रूप से नहीं तो ऐसे बुला लेंगे किसी को, चलो।
हाँ हाँ ये सही है। नहीं, ये ये इस पे किस्सा है। <laughs> ये एक सीरियल आता था जीनी और जूजू, है ना? उसमें क्या था कि सब टीवी का था, तो मेरा उमेश मेहरा ने क्या क्या उनके भाई का क्या नाम है, वो प्रोड्यूसर।
हम्म, उमेश मेहरा।
तो ये हुआ कि फला एक्टर, तुरंत ध्यान जाता है ना, फला एक्टर जो एक तरह से करते रहते हैं और उसमें फेमस है अपनी टाइमिंग में, उनको ले लो।
हम्म। हम्म।
इस करेक्टर में उनको समझ में नहीं आ रहा था कि किसको लिया जाए।
हम्म।
तो किसी चैनल वाले किसी ने कहा कि ऐसे में अतुल जी को याद करो कि वो नया डिज़ाइन करके देंगे, क्योंकि मुझे देख के ना ऐसी इमेज नहीं आती है, क्योंकि मैं कॉमेडियन हूँ नहीं, मैं एक तरह से करता नहीं हूँ हर करेक्टर को, तो ऐसी कोई छाप नहीं है, है ना?
हाँ, <laughs> कुछ नया करें। हाँ बिल्कुल। हम्म।
तो लेकिन कुछ नया डिज़ाइन करूँगा, तो ऐसा उनको पता था, उन्होंने लिया और वही हुआ, कुछ नया डिज़ाइन हुआ।
हम्म।
ऐसे में मैं भी डरा रहता हूँ और डायरेक्टर भी डरा होता है, यार कैसा डिज़ाइन होगा, पता नहीं जाएगा नहीं जाएगा, उसमें मर्ज होगा नहीं होगा।
हाँ, कुछ होगा,
लेकिन उसमें मेहनत की जाती है, बात की जाती है, वो हो जाता है।
नया निकल के आता है।
तो उसमें बड़ा अच्छा से करेक्टर मैंने बनाया था बंगाली, और मैंने फिर बहुत मेहनत करी बंगाली, मतलब ऐसे मिमिक्री ना लगे, हाँ, कि कोई भाषा का अगर हम डायलेक्ट दे रहे हैं तो ऐसा मिमिक नहीं होना चाहिए कि बिहारी कर रहे हैं तो नहीं, एकदम आत्मा होनी चाहिए उसकी।
मिमिक्री ना लगे, ये बहुत इम्पोर्टेंट। हम्म।
तो इवन कई बंगाली एक्टर उसमें बंगाली कर रहे थे, वो बंगाली की एक्टिंग ज़्यादा लग रही थी जो मेरी नहीं लग रही थी।
हम्म।
<coughs> तो मेरी नहीं लग रही थी और मैं एकदम रियल लग रहा था, हल्का हल्का। कुछ एक्टर हैं जो इस चीज़ में बहुत माहिर हैं, मैं भी नहीं कर पाता हूँ, बड़ा अच्छा जल्दी लैंग्वेज पकड़ लेते हैं। तो सबकी अपनी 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 खसूसियतें हैं, क्षेत्र है, तो ये है बढ़िया।
अपने अपने क्षेत्र है जिसमें कौन, बिल्कुल।
यही है कि बस सीखते रहो, करते रहो और खुश रहो, यही है।
अभी एक चीज़ और हम जानना चाहेंगे कि ये जो पढ़ना है, पढ़ने की प्रक्रिया अभी जब इतना आप काम करते हैं तो शायद कई बार समय नहीं मिलता उतना पढ़ने का, और आजकल दौर है कि मोबाइल पर पढ़ लें, लेकिन मुझे नहीं लगता कि मोबाइल पर पढ़ने में वो बात आती है जो किताब पढ़ने में आती है।
ये तो है ही है।
तो आप कितना किताबें पढ़ते हैं, कितना लोगों से कहेंगे कौन सी किताबें, किस तरह की किताबें पढ़ें और पढ़ते रहें, क्योंकि हमारा ज़रूर प्रयास रहता है कि इस बहाने लोग पढ़ें।
तो क्या होता है, जो सबसे ज़्यादा बिकाऊ बुक्स हैं आजकल इंग्लिश की, है ना, उस पर लोग ध्यान देते हैं, पढ़िए, अंग्रेज़ी में पढ़िए, लेकिन हम अपने साहित्यकारों को ना भूलें।
हम्म। हम्म। हाँ।
और एक्चुअली एक होती है ना कि समसामयिक,
हम्म।
कॉन्टेम्प्रेरी, वो तब था और आज भी है।
हम्म। हम्म।
ऐसे राइटर हैं हमारे पास।
बिल्कुल।
तो हम नहीं जाते हैं, आजकल के बच्चे वहाँ पढ़ना नहीं चाहते हैं, लेकिन मैं कहता हूँ पढ़ लें, कृष्णचंद्र जी को पढ़ लें, काशीनाथ जी को पढ़ लें, शरद जोशी जी को पढ़ लें, भगवती चरण वर्मा को पढ़ लें और कालिया साहब को पढ़ लें, उनकी वाइफ ममता कालिया जी को पढ़ लें, तो वो पाएंगे कि ये तो आज ही की चीज़ है।
हाँ।
अखिलेश बड़े अच्छे साहित्यकार हैं लखनऊ के, कमाल कहानियाँ, आप आप सोच नहीं सकते ऐसी ऐसी कहानियाँ, रोंगटे खड़े हो जाते हैं उनका नाम लेते, ऐसी ऐसी कहानियाँ।
बहुत अच्छे। कमाल लिखते हैं। हाँ, अरे नाम लेते हैं।
तो <clears throat> आप पढ़ें और पुरानों को पढ़ें, बंगाली राइटर्स को पढ़ें, बंगाल साहित्य पढ़ें, गुजरात साहित्य पढ़ें, मुंशी जी को पढ़ें, यहाँ के जो गुजरात के
हम्म। हाँ, कन्हैया लाल माणिकलाल मुंशी।
कन्हैयालाल मणिलाल मुंशी, उनकी एक बुक लाया मैं हिंदी में, अभी मैं पूरे पढ़ डालूंगा।
हम्म। हम्म। सोमनाथ उनकी जैसे बहुत फेमस किताब है।
सोमनाथ फेमस किताब है। तो भरे पड़े हैं हमारे पास, हमारे पास इतनी भाषाएं, हर भाषाओं का तर्जुमा ट्रांसलेशन मिलता है हिंदी में।
बिल्कुल मिलता है।
<clears throat> बाहर का भी पढ़ें, हाँ मैं थोड़ी कह रहा हूँ ना पढ़े, लेकिन साहित्य पढ़े।
बाहर का भी पढ़ें। पहले अपने को जानना बहुत ज़रूरी है कि हमारा अतीत क्या है, वर्तमान क्या है। और और लोग, कुछ लोग कहते हैं कि नहीं पुरानी बातें भूल जाओ, नहीं, पुरानी से ही नई रोशनी मिलती है।
हाँ, जब पुराना जानेंगे नहीं तो नया करेंगे कैसे?
नए करेंगे कैसे, वो बहुत महत्वपूर्ण है।
कहते मैंने ऐसी चीज़ लिखी है जो आज तक नहीं लिखी गई।
अरे तूने पुराना
मुझसे एक साहब ने कहा था, मैंने क्या है आपका सब्जेक्ट, कि ना ऐसा ऐसा सब्जेक्ट है, फिर ये होता है, फिर ये होता है, वो होता है। हमने आपने फलां को पढ़ा है, हमने वही चीज़ तो आप लिख रहे हो।
हाँ।
मैंने नहीं पढ़ी, मैंने कॉपी नहीं करी है।
हाँ।
हमने कॉपी नहीं करी, लेकिन धरती की चीज़ है ना, समाज की चीज़ है, आपके दिमाग में भी आती है।
हाँ।
एक समय में दस लोग सोच रहे होते हैं एक सब्जेक्ट के बारे में, तो पहले पढ़ लो, पुरानी चीज़ जान लो, समझ लो, फिर आप नया करो।
हम्म हम्म। हम्म।
नया तो बिल्कुल होगा, क्यों नहीं होगा। आप ये करेंगे तो आप अलग से लिखेंगे, मैं अलग तरीके से लिखूंगा। तो पढ़ना तो बहुत ज़रूरी है। और जो कहते हैं ना ज्ञान अचानक इनलाइटमेंट, हर थोड़े थोड़े दिन में इनलाइटमेंट के लिए पढ़ना ज़रूरी है।
हम्म।
हो सकता है मेरा एक साल से पढ़ना छूट गया हो, लेकिन मैं एक साल में अगर पांच बार भी शॉर्ट स्टोरीज़ भी पढ़ ली है मैंने, तो मैं खट से मज़ा आ जाता है, अंदर चार्ज हो जाता हूँ।
हम्म। हम्म। कवि कौन से आपको पसंद है? मैं थोड़ा कविताओं की तरफ ज़्यादा रहता हूँ तो।
कभी मैं सच बताऊं, और जब अपने स्कूल्स के वक्त पढ़ता था तो निराला जी को पढ़ा है।
हम्म। निराला जी।
हाँ, मैं निराला जी को पढ़ा, मैं बहुत मज़ा आता था। कुछ कवियों को को सुनने में अच्छा लगता था सामने से, उनकी कविताएं पढ़ने में निराला जी की मुझे अच्छी लगती थी।
हम्म। हाँ। निराला जी।
हाँ, और सुमित्रानंदन पंत जी की उनकी कविता बहुत अच्छी लगती थी।
सुमित्रानंदन पंत जी की, बिल्कुल। हम्म।
और कई लोग हैं, महादेवी वर्मा जी की।
महादेवी वर्मा हैं, जयशंकर प्रसाद हैं।
हाँ
और जैसे कि मैं पिछले दिनों एक एपिसोड बना रहा था आ, उनका सोहनलाल द्विवेदी, तो सोहनलाल द्विवेदी की ऐसे चल पड़े जिधर दो पगडग में चल पड़े कोट दीर्घ उस, उसी ओर, पड़ गई जिधर भी एक दृष्टि, गड़ गए कोट दीर्घ उसी ओर।
हाँ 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 हाँ
तो कुछ इस तरह कविताएं हैं जो बहुत ज़्यादा प्रयाण वाली थी, जो प्रेरणा वाली थी। तो इस दौरान जो मैं अभी जिक्र कर रहा था गूगल की या उसके भरोसे चलते हैं, तो मैं एक एपिसोड बना रहा था, छोटा सा किस्सा मैं भी आपको और लोगों को बताऊं कि एक कविता आपने पढ़ी होगी, मैंने पढ़ी थी, उठो लाल अब आंखें खोलो।
हाँ हाँ
तो अब उस पर मैंने बनाना चाहा कि मैं आज के परिदृश्य में उसको बताना और बताना चाह रहा था, तो उसमें पता लगा तीन कवियों के नाम लिखे हैं, तो लोग किसी को भी कोट कर देंगे। तो मैंने उसको स्थगित किया, मैंने कहा नहीं पक्का कर लें, सोहनलाल द्विवेदी का भी नाम है, माहेश्वरी का भी नाम है और अयोध्या प्रसाद सिंह हरिऔध।
अयोध्या प्रसाद हरिऔध जी
तो बहुत कंफर्म करने के बाद पता लगा नहीं अयोध्या प्रसाद सिंह हरिऔध की कविता है, जबकि सोहनलाल द्विवेदी के नाम से बहुत ज़्यादा बेची जा रही।
हरिऔध जी की कविता है। अब जैसे वो चिड़िया, वो कौन सा है, वो चींटी
चढ़ती है जब दाना लेकर, गिरती सौ बार संभलती है, सोहनलाल द्विवेदी की रचना है।
दाना लेके चढ़ती है, अब उसमें बच्चन जी का नाम उसमें आता है, वो सोहनलाल जी की है।
हाँ, तो वो मैंने
अमित अमित जी ने खुद उसको करेक्ट किया कि नहीं, और जहाँ देखो वहाँ गूगल में, तो गूगल बाबा एक ऐसे हो गए हैं कि जैसे कि मतलब उनसे ज्ञानी कोई है ही नहीं।
किया कंडेम के बाद करेक्ट किया वही। <laughs>
तो ऐसा भी नहीं है, हमें रीचेक करते रहना चाहिए, है ना।
हाँ, तो ये जो पढ़ने वाली बात कही तो रीचेक वाली बात है कि जिस, जिस बहाने
रीचेक अपने आप को करते रहें। अब जैसे अभी हरिहर साहब भी सरल कवि लोग थे, और सामने सुनना मैंने बहुत अच्छा लगता है, मैंने बहुतों को सुना है।
सरल हो।
और आज भी पुराने वीडियो किसी के होते हैं, नीरज नीरज जी अद्भुत, तो, तो उन्होंने ऐसे ऐसे गीत दिए हैं कि मतलब जो अमर गीत हैं, और तमाम हैं, बहुत बहुत
अरे अद्भुत। हम्म। जलाओ दिए पर रहे ध्यान, इतना अंधेरा धरा पर कहीं रह न जाए।
तमाम। अरे हाँ बढ़िया है।
अद्भुत अद्भुत गाने हैं उनके। तो चलिए अतुल जी, यहाँ पर ये अपनी हम वार्ता को स्थगित करते हैं और इसके साथ कि हमेशा आप कुछ नया रचेंगे अपने अभिनय के द्वारा और दर्शकों को कुछ नया मिलता रहेगा, उन्हें ऊर्जा मिलती रहेगी। इसके साथ हम विदा लेते हैं।
हाँ, मैं भी आपको ऊर्जा मिले उससे पहले हमें मिले।
<laughs>
हाँ, थोड़ा सेल्फिश होना चाहिए।
तो shekharvani में ये चर्चा थी अतुल जी के साथ।
तो
इस तरह की हम और चर्चाएं लाते रहेंगे, साहित्य से जुड़ी, सिनेमा से जुड़ी और संस्कृत से जुड़ी। अगर आपको अच्छा लगा है तो आप अतुल जी कहेंगे कि सब्सक्राइब करें और
हाँ भाई, आप shekharvani को सब्सक्राइब करें और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है शेयर करें, है ना।
जी।
अब इसमें कोई बड़ी बात थोड़ी ना बता रहा हूँ, शेयर करें, खट से करें यार, सबको करें, क्या दिक्कत है, बेइज्जती थोड़ी ना हो जाएगी आपकी।
और अगर कुछ लगे, कुछ सुझाव देना चाहें तो ज़रूर दीजिए।
करें। और कोई सुझाव देना तो सुझाव दीजिए। और मैंने कोई चीज़ गलत नाम वाम ले लिया हो, अगर सुन लें गलती से, तो पत्थर की लकीर नहीं है, मैं भी गलती कर सकता हूँ, है ना। तो क्योंकि सालों हो गए चीज़ें पड़ी, किसी का नाम हो सकता हो गलत ले लिया हो मैंने, उसको आप ठीक करके आप लिख दो, डांटना नहीं, है ना, करेक्ट करना। Thank you.
धन्यवाद। तो ये थी Atul Shrivastava जी से एक लंबी बातचीत की श्रृंखला, जिसमें आपको कई आयाम आपने देखे, समझे, और इसके साथ ही ये श्रृंखला अब समाप्त होती है। अगले एपिसोड्स में आप कुछ नई बातें, कुछ नई कविताएं, कहानियाँ और कुछ नए लोगों से बातचीत देखेंगे। तो देखते रहिए shekharvaani और प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये श्रृंखला कैसी लगी और आप क्या देखना चाहते हैं। अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।